हेलो, तो यहाँ पे देखिएगा बैंक निफ्टी का जो चार्ट है, अभी बैंक निफ्टी के चार्ट में इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो कल का जो वीडियो था उसके अंदर हमने आपको एक कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई थी एंड उसके बाद अगर देखोगे तो मार्केट बिल्कुल कंटिन्यूसली डाउनफॉल करते गया। ठीक है, अब यहाँ पे जब मार्केट का डाउनफॉल आना तो इस डाउनफॉल वाले मार्केट में हमने काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया था। अब ये प्रॉफिट कैसे बुक हुआ था, इसके पीछे का लॉजिक क्या था, हर एक चीज़ जो है लाइव मार्केट के अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते हैं फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये टोटली फ्री वाला चैनल होता है ज्वाइनिंग के लिए, तो आप इसके अंदर आके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। अब दूसरी बात ये है कि मार्केट्स के अंदर अब जो डाउनफॉल हुआ है इसके बाद में क्या मार्केट्स ऐसे ऊपर जा सकता है या फिर मार्केट ऐसे कंटिन्यूसली डाउनफॉल कर सकता है। अब ये जो मोमेंटम रहेगा, ये मोमेंट किस तरीके से रहेगा, इसके पीछे का लॉजिक क्या रहेगा, हर एक चीज़ के बारे में हम देखेंगे। उसके साथ साथ ये भी हमें समझना पड़ेगा कि जो मार्केट में जितने लोगों ने अभी पीई का पोजीशन यहाँ पे होल्ड करके रखा होगा, कहीं ना कहीं उन्हें एक रिस्की जोन में अभी यहाँ पे आ रहा है उनका पोजीशन। तो अगर उनका पोजीशन रिस्की जोन में आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो एग्जिट प्लानिंग कर सकते हैं 47,560 के पास में। ठीक है, तो अगर यहाँ पे ये सभी के सभी लोग एग्जिट का प्लानिंग कर सकते हैं तो हम वहाँ पे एंट्री का प्लानिंग कर सकते हैं। अब ठीक है, अब यहाँ पे हम कौन सा एंट्री का प्लानिंग कर सकते हैं, हम यहाँ पे डाउनफॉल का एंट्री का प्लानिंग कर सकते हैं ये वाले जोन पे। ठीक है, जहाँ पे वो एग्जिट का प्लान करेंगे ये सोच करके कि मार्केट ऊपर जाएगा, वहाँ पे हम एंट्री का प्लान करेंगे ये सोच करके कि मार्केट नीचे जाएगा। एंड अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाता भी है तो यहाँ से हम 90 तक का स्टॉप लॉस लेकर के उसके अंदर एंटर कर सकते हैं। अगर उसके बाद मार्केट ऊपर जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर उससे पहले उससे बाद वही पोजीशन से अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो हमारे लिए काफ़ी बेहतरीन से लेवल हो सकती है। अब अगर आप यहाँ पे देखते हो तो कहीं ना कहीं मार्केट का कल का जो लेवल्स था ना वो भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन था। अब कल का लेवल्स काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन था, इसी की वजह से आज भी बहुत से लोग यहाँ पे कन्फ्यूज हो चुके हैं। अब ये कन्फ्यूजन वाला मोमेंटम देखिए, मार्केट क्या करता है, नीचे आता है, ऊपर आता है एंड सडनली मार्केट बहुत ज़्यादा डाउनफॉल कर जाता है। एंड अगर आपको पता होगा कि आज मार्केट का एक्सपायरी है, अब अगर मार्केट का एक्सपायरी है तो कहीं ना कहीं बहुत से लोगों ने यहाँ पे ये वाले पोजीशंस में अगर आप देखोगे ना, बहुत से लोगों ने यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे डाउनफॉल का पोजीशन बनाया होगा, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट ऐसे स्लो स्लो डाउनफॉल करने गया, जिसकी वजह से जो प्रीमियम था वो प्रीमियम ऑलरेडी डीके हो गया। कहीं ना कहीं जब ये बड़ा कैंडल यहाँ पे फॉर्म होता है तब उन लोगों को लगता है कि कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा एंड यहाँ पे हेवी क्वांटिटी में पीई परचेसिंग शुरू हो जाता है। अब जब यहाँ पे हेवी क्वांटिटी में पीई परचेसिंग शुरू होता है, उसी के अगले मोमेंट में मार्केट ऊपर जा करके सब लोगों का स्टॉप लॉस जो है वो हिट करवा देता है। अब अगर मार्केट सब लोगों का स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट करवा रहा है तो इसका मतलब ये हो जाता है कि मार्केट के अंदर यहाँ पे जो बहुत से लोगों का ऑलरेडी स्टॉप लॉस हिट हो चुका है एंड एक नया एंट्री प्लान के लिए यहाँ पे थोड़ा सा अभी लोगों को वेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे लोगों को वेट करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि मार्केट के अंदर अभी कंफ्यूजन वाला मोमेंटम शुरू हो चुका है। अब ये कंफ्यूजन वाले मोमेंट के हिसाब से अगर आप देखते हो तो यहाँ पे एक अवॉइड जोन भी निकल के आ रहा है। ओके, मतलब कंफ्यूजन जोन तो है ही है, उसके साथ साथ एक अवॉइड जोन भी यहाँ पे निकल के आ रहा है।
अगर एक confusion zone and avoid zone दोनों को अगर हम ध्यान में रखें तो हमारे पास क्या लेवल्स आते हैं। देखिए बैंक निफ्टी का तो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कि बैंक निफ्टी में कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बैंक निफ्टी को ऊपर जाने के लिए क्या इंपॉर्टेंस है या फिर बैंक निफ्टी को नीचे जाने के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, ये तो हमें समझना पड़ेगा। लेकिन जो अवॉइड जोन है, अगर हम अवॉइड जोन को नहीं समझ पा रहे यहाँ पे, तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पे ट्रैप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है एंड कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस हिट होने का भी चांसेस रहेगा। लेकिन ऐसे मार्केट के अंदर भी काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट कैसे जनरेट किया गया उसके बारे में हम देखने वाले हैं। और उसके साथ में एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे थोड़ा सा मैं चार्ट को पीछे की ओर लेकर के आता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, अब देखिएगा मार्केट के अंदर ये वाली जो लेवल्स है ना, यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट अपना ऑलरेडी जनरेट हो चुका था। मार्केट में यहाँ पे ये वाला जोन भी काफ़ी ज़्यादा एक कन्फ्यूजन जोन था एंड उसके अगले ही पल में मार्केट ऊपर जाता है, लेकिन सडनली उसके बाद में मार्केट नीचे भी आ जाता है। तो यहाँ पे जो है मार्केट का जो कन्फ्यूजन लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है एंड जितना ज़्यादा मार्केट का कन्फ्यूजन लेवल यहाँ पे इंक्रीज होगा उतना ज़्यादा कहीं ना कहीं मार्केट्स के अंदर ट्रेड करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो अब फिलहाल के लिए कल के दिन के लिए मार्केट का बेहतरीन सा लेवल्स या फिर मार्केट का बेहतरीन से एंट्री साइड एक्टिविटी कौन सी हो सकती है वो देखेंगे। तो यहाँ पे जो जोन है पीई ट्रैप हो चुका है एंड अभी यहाँ पे बहुत से लोग सीई लेने वाले हैं, लेकिन जैसे मैंने बताया कि जो सीई लेंगे वो भी कहीं ना कहीं एक जगह पे ट्रैप होने वाले हैं एंड उसके बारे में जो इंपॉर्टेंट लेवल्स है वो मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखी हुई है। अब उस इंपॉर्टेंट लेवल्स के अकॉर्डिंगली अगर हमें एंट्री प्लान वहाँ पे मिलता है तो कहीं ना कहीं वो एंट्री प्लान वहाँ पे किया जा सकता है। एंड उसके बाद में अगर यहाँ पे उस अकॉर्डिंगली मोमेंटम चलता है तो डाउनफॉल में काफ़ी बढ़िया से टारगेट्स हमें देखने मिल सकते हैं एंड ऊपर की साइड का टारगेट्स लेना है तो थोड़ा सा लेवल्स का हमें लाइव मार्केट में एनालिसिस करना पड़ेगा। ठीक है, तो लाइव मार्केट का एनालिसिस जो भी रहेगा, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेगी वो सभी के सभी आपको हमारे फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दिया जाएगा। Bank Nifty option trade link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। टेलीग्राम पे जा करके भी अगर सर्च करते हो bank Nifty option trade तो ईजिली आप उसके अंदर ज्वाइनिंग कर सकते हो। देखिए कितना बढ़िया से यहाँ पे ट्रैप जनरेट हो चुका है। जितने भी लोगों ने पी परचेसिंग किया सभी के सभी लोग आज यहाँ पे ट्रैप होना शुरू हो चुका है। इसलिए जो कहते हैं ना कि कहीं कहीं बार आपको यहाँ पे रुकना पड़ता है, कई सी बार यहाँ पे आपको पेशेंस के साथ रुकना पड़ता है मार्केट में, तब जा करके आप एंट्री कर सकते हो, नहीं तो आप एंट्री करोगे एंड मार्केट आपको ट्रैप करेगा। तो वही चीज़ अभी यहाँ पे हो रही है बिल्कुल लाइव मार्केट में एंड वो बिल्कुल आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी के साथ साथ अगर हम यहाँ पे देखें तो जो हमारा निफ्टी है, तो क्या निफ्टी के अंदर हमें एंट्री प्लान आउट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। निफ्टी के अंदर जिसने भी एंट्री किया होगा उसने काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट किया होगा कहीं ना कहीं ये लेवल्स के आसपास में, लेकिन अभी 180 का लेवल से एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम यहाँ पे कर सकता है। हाई पॉसिबल चांसेस है कि वो रेजिस्टेंस का यहाँ पे काम कर सकता है, मार्केट वहाँ से डाउनफॉल कर सकता है। एंड अगर मार्केट को ऊपर जाना है ये वाले लेवल से तो कहीं ना कहीं मार्केट को क्या करना पड़ेगा कि 22,225 का लेवल जो है वो उसे ब्रेक करना पड़ेगा। अगर वो लेवल हमारा ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर हम ये कह सकते हैं कि मार्केट जो है 337 के लेवल्स के आसपास हमें जाता हुआ दिख सकता है, जो कि काफ़ी बड़ा टारगेट रहने वाला है आपके लिए। सीधा सीधा एक अपर साइड का मूव हमें कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। कहाँ पे?
निफ्टी 50 में। अब अगर निफ्टी 50 यहाँ से नीचे भी जाना चाहता है तो निफ्टी 50 के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या रहेगा? निफ्टी 50 के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेगा इन जोन के पास में, ठीक है। अगर निफ्टी 50 इन जोन को डाउनफॉल में ब्रेकआउट करता है तो क्या हम यहाँ से तुरंत नीचे जाएंगे? तो इसका जवाब है नहीं, यहाँ से तुरंत नीचे नहीं जाया जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से एक बाउंस बैक हो सकता है। क्या कर सकता है मार्केट? Bounce back. अब बाउंस बैक में अगर हमें प्रॉफिट बुकिंग करना आया तो फिर हम यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग करके ऊपर की ओर का डायरेक्शन कैच आउट कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा पहला, ये हो जाएगा हमारा सेकेंड एंट्री। मतलब जो 2T होता है उसका रिवर्स सेटअप यहाँ पे काम कर जाएगा। ओके, जिसे नहीं मालूम उसके लिए आपको अगर डबल टॉप डबल बॉटम पता है तो वही सेटअप लगभग यहाँ पे काम कर सकता है अगर हमारे लेवल्स के पास वो आता है तो, ठीक है। I hope आपको इतना तो समझ गया कि कौन सी लेवल्स पे क्या एंट्री प्लान करना चाहिए, कौन सी लेवल्स पे क्या सोचना चाहिए। अब ये सब चीज़ें लाइव मार्केट में अगर कुछ चेंज होता है या फिर आपको न्यूज़ बेस्ड थोड़ा सा एनालिसिस भी करना पड़ेगा कि न्यूज़ में क्या चल रहा है, क्या न्यूज़ हमारी पॉजिटिव है या फिर हमारी न्यूज़ निगेटिव है। तो पॉजिटिव न्यूज़, निगेटिव न्यूज़, ये सब चीज़ें आपको समझ में आना चाहिए। अगर ये सब चीज़ें आपको समझ में आ रही है तो जाकर के हम ये कह सकते हैं कि हाँ, आप यहाँ पे मार्केट्स के अंदर काफ़ी बढ़िया से एनालिसिस कर सकते हो खुद से। तो देखा जाएगा कि मार्केट का लेवल सेंटीमेंट क्या है, मार्केट डाउनफॉल कहाँ पे कर सकता है, मार्केट के डाउनफॉल के लेवल्स क्या रहेंगे। अगर यहाँ से डाउनफॉल के लेवल्स हमें देखना है तो यहाँ से जो डाउनफॉल के लेवल्स हमारे रहेंगे लगभग 467 का रहेगा, ठीक है, 467 से लेकर के 430, तो थोड़ा सा सेफ रहना चाहिए उनके लिए। अगर यहाँ से एक डाउनफॉल का एंट्री मिलता है तो कहीं ना कहीं एक डाउनफॉल का एंट्री प्लान वहाँ पे किया जा सकता है। जैसे मैंने बताया कि ऑलरेडी बहुत से लोग अभी यहाँ पे ट्रैप हो चुके हैं एंड ट्रैपिंग के बाद में मार्केट अभी बहुत कंफ्यूजन कर रहा है क्योंकि यहाँ पे उसने बहुत से लोगों को सी में एंट्री करवा लिया है। जितने लोग सी में एंट्री करके उन सबको स्टॉप लॉस हिट करवाएगा एंड उसके बाद मार्केट डिसाइड करेगा वो ऊपर जाना चाहता है या फिर वो नीचे आना चाहता है। तो ये सब चीज़ें आपको लाइव मार्केट में समझना पड़ेगा, इसे एनालिसिस करना पड़ेगा एंड जब आप ये एनालिसिस करोगे तब जाकर के मार्केट के अंदर काफ़ी बढ़िया से चीज़ें आप समझ पाओगे। लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए हमारा Free Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आसानी से मिल जाएगा।